पाकिस्तानी टीम का काया कल्प हो गया है। आपसी तकरार बोर्ट की राज लीती में अलग थलग पाकिस्तानी टीम ने नमबर वन टेस्टीम इंगलन्ड को करारी शिकस्त दे है। पाकिस्तान का काया पलट पाकिस्तान क्रिकेट अपने शबाब पर नमबर एक की टीम को पाकिस्तान ने धो डाला मैच फिक्सिंग के साथ अंदुरूरी गुडबाजी से उबरती हुए पाकिस्तानी क्रिकेट टीम ने खालिया दिनों में अपने पुरानी क्रिकेट का रंग दिखाया है दुनिया की नमबर एक टीम इंगलेंड को पाकिस्तान ने सीरीज के पहले दोनों मुकाबलों में धूल चटाते हुए सीरीज पर दो शोन की अजे बाठत बनाली है अबुधावी में खेले गए दूसरे टेस्ट में पाकिस्तान ने इंगलेंड के सामने 145 रं का छोटा लक्ष रखा था लेकिन इंगलेंड की पूरी टीम अब्दुर रह्मान की घूमती गेंद के आगे नौसीखिये की तरह सिर्फ बहत्तर रंों पर धेर हो गई जो कि पाकिस्तान के खिलाफ इंगलेंड का अब तक का सब से कम स्कोर रहा चेतना आपने दिखा कैसे पाकिस्तान ने घुटे टेकने के लिए इंगलेंड को मजबूर कर दिया बिल्कुल आप दिखें कि जितनी टीम्स हैं सुर्वी जब वो अपने घर पे खेलती हैं कि मतलब बिल्कुल आप उनको कंपीट नहीं कर पाते हैं और वोही हाल जब बाहर जाती है जैसे इंडिया का हुआ वैसी पाकिस्तान को होता है तो कहते हैं हम घर पे बहुत बड़े शेर हैं चेतन एक दुख भी होगा पाकिस्तान टीम को खुशी के साथ साथ कि वो देश में नहीं खेल रही है वो देश के बाहर खेल रही है ये पीड़ा होगी उनके मन में कि ये जो मैच है उन्होंने अपने धर्ती पर क्यों नहीं जीता तो ये पाकिस्तान बोर को सोचना चाहिए पाकिस्तान सरकार को सोचना चाहिए कि जितनी जल्दी वो महौल बनाए, पाकिसान में खेले, उतना ही पाकिसान बोर्ड का भला होगा. चलिए रिश्वाल जी, बहुत बहुत शुक्रिया, चेतना आपका भी बहुत बहुत शुक्रिया. हम आगे बढ़े, क्रिकेट और खेल से जोड़ी सभी खबरों को देखने के लिए आप लॉगण करें हमारी वेबसाइट www.indiatvnews.com पर.